modi को नहीं जानते हम।
modi जी को नहीं
हटा, पहले तरह modi आया, modi वो तो पूरे देश को खा गया बेच के। हाँ, बेचारों को उनका काम धंधा बंद कर दिया सबका, हैं, सबकी वो रोटी रोजगार को बंद कर दिए और सिलेंडरों में पैसे बढ़ा दिए।
कन्हैया कुमार पढ़ा लिखा है और वो तिवारी जो है वो जाहिल है, बिल्कुल मुँह जोर आदमी है वो। और कन्हैया कुमार बढ़िया आदमी है, पढ़ा लिखा आदमी है, वो देश को संभाल सकता और अच्छा बात कर सकता है वो।
देखो जी, उनका मुकाबला ये है, गठबंधन हर जगह से जीत रहा है और modi साहब हमारे झोला लेके वापसी घर को जा रहे हैं।
congress का मैनिफेस्टो जो है वो मनमोहन साहब ने बोला था कि हम देश की सारी संपत्ति मुसलमानों में बांट देंगे, पहला हक उनका। ऐसा उन्होंने बोला नहीं, तो झूठ बोल रहा है modi जी। मतलब हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम और कुछ नहीं।
धर्म के नाम पे सिर्फ लूट रहे हैं और कुछ नहीं है, पब्लिक को पागल बना रखा है। देखो ये नॉलेज नहीं है, सीधी सी बात तो ये है, लूट रहे हैं।
india अलायंस के मुकाबले में अब bjp है ही नहीं, नहीं, बस जुमलेबाजी है।
है ही नहीं,
जुमला अमित शाह साहब ने कहा था ना, जुमला
400 पार भी तो बोल रहे हैं, ये भी जुमला।
जुमला उन्होंने कहा था 90 पार, हरियाणा में कहा था कितने 90 पार होंगी, कितनी आई 40। दिल्ली में कहा था 40 पार, कितनी आई 8 सीटें। तो ये जुमलेबाज है टॉप के।
जैसे मनोज तिवारी जो हैं वो इस क्षेत्र से सांसद हैं, तो मनोज तिवारी को कभी आपने इस इलाके में देखा है?
नहीं, नहीं, नहीं आए वो
कभी आए हो? नाम सुना है वैसे?
हमें नाम तो सुना मगर आए नहीं है। ये जनता का ये जब से बसी ये झुग्गियाँ जब से इंदिरा गांधी थी, जिंदी थी, जब से बसी हुई है ये।
अच्छा, तब के टाइम के इलाका
जब के
वोट का सैलाब आएगा, congress पार्टी जिंदाबाद, india अलायंस जिंदाबाद।
महंगाई तो modi जी ने ये बात कही थी कि खुशहाली आएगी और महंगाई जाएगी, इसका मतलब उल्टा है ना, गरीबों के लिए तो महंगाई है और खुशहाली जो है वो सिर्फ modi जी के लिए, उन्हें सिर्फ घूमने में फुर्सत रहती है। अभी कोई बात हो जाए modi जी बाहर विदेश चले जाते हैं, देश का क्या विकास करा है बताओ।
देखो जी, आम आदमी पार्टी और congress का जो गठबंधन हुआ है उसके अंदर क्लियर कन्हैया कुमार जी अच्छे मार्जिन से जीतते हुए दिख रहे हैं।
जनता जो है बहुत सीधी है एक तरीके से। अब हर आदमी को देख लो तुम, काम से बेरोजगार है, परेशान है, सही है जी। ये तो modi जी का वो काम है, दाल पक जाए और छोका लगा दो, पकी हुई दाल में छोका लगाते हैं सिर्फ modi जी, इसके अलावा कुछ नहीं करते।
लेकिन राहुल जी इतने इंटेलिजेंट आदमी है, जो उन्होंने बोला वही देश में हुआ था। उन्होंने कहा कोरोना आने वाला तो आया, उन्होंने कहा नोटबंदी देश के लिए घातक साबित होगा तो हुआ।
देश को rahul gandhi चाहिए और राहुल जी ने कहा 150 सीटें ये पार नहीं करने के तो करने की नहीं है।
तो इन 50 सालों में आपने इस इलाकों को कितना बदलते हुए देखा है और आज के टाइम में आप क्या देखती हैं कि कितनी सुविधाएं मिली हैं इस क्षेत्र को, नहीं मिली?
सुविधा तो कुछ मिली भी नहीं है, बस केजरीवाल के राज में मिल गई। जैसे बत्तियाँ लग गई, फ्री बत्ती है, पानी फ्री है, बस यही है और क्या है।
हूँ यहाँ तो विधायक भी आके नहीं झाँकता, कोई भी नहीं आके झाँकता। एरिया का हाल देखो ना आप, ये गली देखो जरा, गली का हाल। जब वोट लेना होता है तो घर पे सब आते हैं और वोट लेने के बाद कोई पलटता ही नहीं, कौन सा नेता है, कोई भी नहीं आता यहाँ।
दोस्तों, इस वक्त उत्तर पूर्वी दिल्ली के एक इलाके के अंदर मौजूद हूँ, जो इस तरफ कहा जाए जनता कॉलोनी का एक इलाका है। और यहाँ पर आप इस गली के अंदर देख सकते हैं किस तरीके की काफ़ी अंधेरी गली है और शायद मुझे लगता है कि कुछ घरों तक ठीक से रोशनी भी नहीं पहुँच पाती होगी यहाँ पर। और यहाँ के लोगों का ये भी कहना है कि उनकी जो ये आप ये गलियाँ देख रहे हैं, कुछ नालियाँ जो है भरी पड़ी हैं और कुछ जो गलियाँ आप देख रहे हैं, उनका कहना है कि उन्होंने अपने पैसों से, अपने खुद के पैसों से इन गलियों को बनवाया है। और ये इस तरफ देखिए उत्तर पूर्वी दिल्ली का एक ये दूसरा इलाका है, ये welcome का क्षेत्र यहाँ लग जाता है। और यहाँ पर भी कुछ गलियों का हाल जो है आप देख सकते हैं, नालियों का हाल आप देख सकते हैं। और इस क्षेत्र की अब जनता से जानना है कि आखिर में इस क्षेत्र की जनता क्या सोचती है, क्योंकि चुनाव है और चुनावी मौसम में तो नेता मंत्री आते रहते हैं गाए बगाए। तो इस बार क्या लग रहा है कि इस सीट पर जो काफ़ी ज़्यादा कांटे की टक्कर वाली सीट मानी जा रही है, जिस पर मनोज तिवारी bjp की तरफ से और कन्हैया कुमार जो है वो आम आदमी पार्टी और congress की तरफ से संयुक्त रूप से उतारे गए हैं इस सीट पर, तो इस सीट पर क्या लग रहा है लोगों को, आइए चलते हैं और इन लोगों से जानते हैं थोड़ा। यहाँ पर एक महिला है, इनसे जानते हैं, बुजुर्ग महिला है, इधर आ जाइए थोड़ा सा आंटी जी, इस तरफ आइए, इधर आइए। क्या नाम है आपका?
मेरा बेबी।
अच्छा, मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि कितने समय से आप यहाँ पर रह रही हैं इस इलाके में?
50 साल हो गए, सब बच्चे बच्चे यहाँ आई हुए हैं, जब से जनता कॉलोनी बसी बसी जब से यहाँ आई हैं।
अच्छा, आप जब से यहीं पर हैं तो हाँ,
बसी भी नहीं थी जब तो, जब से यहाँ आई है, जंगल ही था ये।
अच्छा, जंगल ही था।
हाँ,
ये 50 साल देखिए कोई छोटे नहीं होते, एक बच्चा जो है बच्चे से बूढ़ा हो जाता है। तो इन 50 सालों में आपने इस इलाकों को कितना बदलते हुए देखा है और आज के टाइम में आप क्या देखती हैं कि कितनी सुविधाएं मिली हैं इस क्षेत्र को, नहीं मिली?
सुविधा तो कुछ मिली भी नहीं है, बस केजरीवाल के राज में मिल गई। जैसे बत्तियाँ लग गई, फ्री बत्ती है, पानी फ्री है, बस यही है और क्या है।
बस।
हाँ,
तो अच्छा, इस बार जैसे मनोज तिवारी जो हैं वो इस क्षेत्र से सांसद हैं, तो मनोज तिवारी को कभी आपने इस इलाके में देखा है?
नहीं नहीं, नहीं आए वो।
कभी आए हो? नाम सुना है वैसे?
हमें इतना नाम तो सुना मगर आए नहीं है। ये जनता का ये जब से बसी ये झुग्गियाँ जब से इंदिरा गांधी थी जिंदी थी जब से बसी हुई है ये।
हाँ, अच्छा, तब के टाइम के इलाका पूरा बसा।
हाँ, जब क्या
तो इस बार आप क्या चाहते हैं कि मनोज तिवारी को इस सीट पर आना चाहिए दोबारा से, या फिर congress की तरफ से और आम आदमी पार्टी की तरफ से कन्हैया कुमार को उतारा गया है जो कि एक युवा नेता के तौर पर देखे जाते हैं, तो क्या
देखो, हम तो किसी को भी नहीं जानते, हम तो सोचते हैं कि झाड़ू वाले ही आए।
झाड़ू वाला है, उन्हें तो जेल में डाल रखा है जो
कोई बात नहीं, तो उसकी बीवी बीवी बच्चे तो है, वो करेंगे, इसमें क्या है। वैसे उनने सुधिया बहुत करी है जनता कॉलोनी के लिए।
लेकिन उनकी सुविधाएं की है आप लोग। अच्छा, आप क्या चाहते हैं इन चुनावों के अंदर जो अभी की सरकार है वो कैसा काम कर रही है महंगाई को लेकर, आपके बच्चों के कामकाज को लेकर, रोजगार को लेकर?
तो अभी इतना बड़ा है नहीं है, सबकी शादी हो गई, एक लड़की कमा रही है बस मेरी।
अच्छा, शादी हो गई है तो काम वाम कमा रही हैं, तो जितना कमाती है उतने परिवार के लिए हो पाता है?
परिवार कितने हम, मैं बेटी है, बेटा बहू है जो लेदा अपने।
अच्छा, तो आप क्या चाहती हैं कि अच्छा, आप घरों में काम करती हैं?
मैं तो घरों में काम करती हूँ ना, क्यों छुपाऊँ भाई, जो करती हूँ तो करती हूँ, इसमें क्या बात है।
नहीं नहीं, देखिए काम कोई भी छोटा या बड़ा नहीं होता है, लेकिन घर का खर्चा कैसे चलाना?
मैंने ये समझ लो कि 3 लड़के की शादी कर दी, लड़के की शादी भी मैंने इसी में करी है, इन्हें घरों में काम करके। मैं बुढ़िया हो गई जमाने से।
ठीक है, इधर थोड़ा सा इस तरफ आ जाइए। तो अच्छा, क्या लगता है modi जी को कैसा काम कर रहे हैं देश के लिए?
modi को नहीं जानते हम, modi हटा पहली तरह modi आया, modi वो तो पूरे देश को खा गया बेच के।
modi जी को नहीं जान,
हाँ,
modi कहते हैं
बेचारों को उनका काम धंधा बंद कर दिया सबका, हैं, सबकी वो रोटी रोजगार बंद कर दिए और सिलेंडरों में पैसे बढ़ा दिए। तो क्या है और क्या पड़ा नहीं है रसोई में बेटा, ये बता कर रसोई में असर नहीं पड़ेगा।
तो घर की रसोई पर भी असर पड़ा है,
तुमने 1100 रुपये का सिलेंडर में अब तुमने 800 रुपये का सिलेंडर कर दिया, चीनी बंद कर दी गरीब आदमियों की।
तो उन्हें दोबारा देश का प्रधानमंत्री बनना चाहिए।
है नहीं बनना चाहिए। मैं तो चाहती हूँ कि वो बने झाड़ू वाला बस,
झाड़ू वाले बने, इनका एक ही तरह झाड़ू वाला बने। हाँ ठीक है, तो केजरीवाल का आपको लगता है कि केजरीवाल ने अच्छा कहा?
केजरीवाल। और मैं जुड़ी हुई भी केजरीवाल में ही हूँ, मेरा I card बना हुआ है केजरीवाल का।
अच्छा, जुड़ी भी हुई है। अच्छा, केजरीवाल का I card बनाया, ठीक है। और भी लोग हैं, उनसे भी कोशिश करती हूँ जाने की। रुकिए रुकिए, नीचे आएंगे थोड़ा सा आप, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं मैं पूछूंगी, बस यही पूछना है कि इस क्षेत्र में काम कैसा हुआ है, दोबारा मनोज तिवारी को आना चाहिए नहीं आना चाहिए? बस
नहीं आना चाहिए मनोज तिवारी को।
आना नहीं चाहिए।
नहीं आना चाहिए वो तो आएगा नहीं दिल्ली में,
क्यों आप क्यों देख रहे हैं ऐसा कि नहीं आना चाहिए?
है
दिल्ली में तो आएगा ही नहीं।
क्यों नीचे आइए ना थोड़ा सा, इतनी लंबी नहीं हूँ मैं। <laughs> अच्छा, तो मैं ये पूछ रही हूँ मनोज तिवारी को दोबारा क्यों नहीं आना चाहिए, क्योंकि पिछली बार 52% के करीब वोट मिले थे इसी जगह से उन्हें, तो इस बार क्या लग रहा है?
मैम, काम के ऊपर ही है, काम जो केजरीवाल ने करा वही आएगा। bjp ने क्या करा, काम धंधा बंद है, कुछ है नहीं, बेरोजगारी बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, नौकरियां थी नौकरियां नहीं है, क्या है, जनता तो परेशान ही है।
जनता परेशान है, लेकिन अमृतकाल का वादा इस सरकार में किया गया था, तो वो अमृतकाल कहीं देखने को मिल रहा है?
नहीं,
हाँ, बिल्कुल नहीं देखने को मिल रहा है। तो सरकार पलटनी चाहिए?
पलटनी चाहिए, पलटनी।
हाँ, अगर सरकार पलटनी चाहिए तो किसे देख रहे हैं कि उन्हें सत्ता में आना चाहिए, किस पार्टी में, किस किस व्यक्ति में वो उम्मीद दिख?
वो तो जनता अपना फैसला बताएगी, वोट पे पता चलेगा। ऐसे कौन बताएगा?
इस बार के मुद्दे क्या होंगे आपके जिस पर आप वोट देने जाएंगे? अभी तो देखिए दिल्ली के अंदर का वोट नहीं है अभी तो, है ना, लेकिन अगर जाएंगे वोट का बटन दबाएंगे तो क्या सोच कर दबाएंगे?
दिल्ली के अंदर अभी नहीं है। क्या सोच के दबाएंगे? बेरोजगारी दूर हो, काम धंधा सही होए, बस इसी सोच पे। और जो है विकास होए, कुछ भी नहीं है, जो भी कुछ होए यही सब होए।
ठीक है, तो आप लोग कुछ बोलना चाहेंगे? नीचे आ जाइए थोड़ा। कौन कौन बोलेंगे? अच्छा, इधर उधर इधर उधर हो रहा। हाँ जी, अच्छा अच्छा, आ जाइए आ जाइए। तो देखिए, हाँ जी, इधर हट जाइए। अंकल जी, क्या नाम है आप?
मेरा नाम अयूब अंसारी है,
अच्छा अयूब जी, मैं ये पूछ रही हूँ, इस बार इस सीट से कन्हैया कुमार को उतारा गया है congress की तरफ से, आम आदमी पार्टी।
गठबंधन की तरफ से।
हाँ, तो आपको क्या लग रहा है इस बार, क्या देख रहे हैं, इस बार का मुकाबला कैसा देख रहे हैं?
कन्हैया कुमार सबसे ऊपर हैं,
सबसे ऊपर है,
सबसे ज़्यादा वोटों से जीतेंगे कन्हैया कुमार।
लेकिन पिछली बार तो bjp ज़्यादा प्रतिशत से जीती।
ठीक था, bjp को हमने ही वोट दिया था, लेकिन उसका कोई कामकाज नहीं है।
अच्छा, आपने भी वोट दिया था?
जी जी, हमने भी दिया था, कामकाज नहीं है उसका कोई।
हाँ, लेकिन क्यों मनोज तिवारी इस क्षेत्र के अंदर आपने आते हुए देखे?
कभी झाँकता नहीं मनोज तिवारी आन के, उसने देखे नहीं ये सड़क कैसी है, कभी आए नहीं आज तक, हमने देखा नहीं मनोज तिवारी कौन सा कैसा है, सिर्फ टीवी पे देखा।
बस टीवी पर ही देखा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, तो जैसे कि कहा जाता है कि देखिए जो कन्हैया कुमार हैं और मनोज तिवारी, दोनों के अनुभव में अंतर है और दोनों ही पूर्वांचली हैं। एक फैक्टर जो यहाँ पर बताया जाता है, तो वो पूर्वांचल वोट बैंक को किस तरीके से देख रहे हैं?
देखो जी मैम, कन्हैया कुमार जो हैं एक तो पढ़े लिखे व्यक्ति हैं और वोट जितना भी परवान जो है उनके साथ है, बिल्कुल क्लियर उनके साथ है। आप सर्वे कर लो कहीं पे भी।
लेकिन देखिए दिल्ली के लिए तो एक तरीके से देखिए भले ही जेएनयू से पढ़े हैं तो, लेकिन यहाँ के लिए नया नया चेहरा नहीं है आपको लगता?
नहीं नहीं, कोई नया चेहरा नहीं है, बढ़िया आदमी है कन्हैया कुमार,
बढ़िया आदमी है। अच्छा, देश के स्तर पर आप क्या देख रहे हैं?
देश के हित के लिए भी अच्छे हैं वो।
नहीं, अगर मैं देश के स्तर पर देखूं, india वर्सेस एनडीए की जो बात हो रही है, इस बार उनका मुकाबला कैसे देख रहे हैं?
देखो जी, उनका मुकाबला ये है, गठबंधन हर जगह से जीत रहा है और modi साहब हमारे झोला लेके वापसी घर को जा रहे हैं।
क्यों, आपको क्यों लग रहा है? वो तो फिर 5 साल की बात कर रहे हैं, 2047 तक की बात कर रहे
देखो जी, उन्होंने क्या क्या वादे करे हैं, 15 लाख भी के का भी वादे करे थे उन्होंने, 2 करोड़ नौकरी का भी वादा करा था, कोई पूरा करा हो तो बताओ।
हैं। बोल रहे हैं? इधर आइए, इधर आइए, क्या कह रहे हैं?
जी जी।
नहीं, 2047 की बात कर रहे हैं तो उस पर क्या आप क्या जवाब दे रहे हैं? इधर तो आइए।
चलिए कोई बात नहीं, शर्मा रहे, कई बार नहीं होती लोगों की आदत, नहीं बोल पाते। ठीक है, तो जैसे 2047 की बात हो रही है तो क्या लगता है कि इन 5
47 से हमें कुछ न लेना, हमारी पैदाइश भी नहीं आती, तो हम तो आपकी जो नई नस्ल है उसकी बात करेंगे। पहले क्या हुआ हमें कोई मतलब नहीं।
अच्छा, पहले का आपको मतलब नहीं, भले ही 70 साल गिनवाए जाएं, आपको 10 सालों से मतलब।
जी जी, सही मतलब।
ठीक है, आपसे मैं पूछना चाहूँगी, एक मिनट, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम इमरान है।
क्या काम करते हैं? काम करते हैं तो मैं ये पूछना चाहूँगी, युवा हैं और एक युवा के तौर पर भी आप कैसे देखते हैं कि जो देश के अंदर अभी की सरकार है उसने कैसा काम किया है लोगों के लिए, रोज़गार के लिए, महंगाई पर कैसा काम किया?
जी। महंगाई तो modi जी ने ये बात कही थी कि खुशहाली आएगी और महंगाई जाएगी। इसका मतलब उल्टा है ना, गरीबों के लिए तो महंगाई है और खुशहाली जो है वो सिर्फ modi जी के लिए, उन्हें सिर्फ घूमने में फुर्सत रहती है। अभी कोई बात हो जाए modi जी बाहर विदेश चले जाते हैं। देश का क्या विकास करा है बताओ,
लेकिन जाते भी तो देश के लोगों के लिए ना, लोगों से मिलेंगे तभी तो।
देश का बेनिफिट बता दो आप, कौन सा बेनिफिट हुआ है देश का बेनिफिट बताओ।
जितने देशों में गए
जनता को तो हर तरफ से इन्होंने पागल बना रखा है। कहीं कुछ योजना निकाल दी तो जनता उधर टूट जाती है। लेकिन असल में क्या है, जनता जो है बहुत सीधी है एक तरीके से। अब हर आदमी को देख लो तुम, काम से बेरोजगार है, परेशान है, सही है जी। ये तो modi जी का वो काम है, दाल पक जाए और छोका लगा दो। पकी हुई दाल में छोका लगाते हैं सिर्फ modi जी, इसके अलावा कुछ नहीं करते।
कि दाल पकाने का काम नहीं करते हैं,
दाल पकाना काम करते हैं, करते केजरीवाल हैं, तो पता लगा उन्हें अंदर डाल दो और बज्जी सिस्टम ही ऐसा कर रखा है।
केजरीवाल हीरो है मैम, केजरीवाल हीरो है, हीरो हमारा हीरो, हम उनके फैन हैं।
हाँ,
केजरीवाल के लिए पूरा welcome किया, पूरा जमुना पार खड़ा है उसके लिए, जमुना पार पूरा जमुना पार खड़ा है,
देखिए सीधी सी बात तो ये है, कन्हैया कुमार जो है बेस्ट है,
बेस्ट है।
बेस्ट है।
बेस्ट है।
लेकिन क्या लगता है कि देखिए मुकाबला क्योंकि इस बार काफी ज्यादा दिलचस्प हो रहा है,
तो आप लगे मैम पावर में है, वो चाहे जब मर्जी जीत सकते हैं,
मुकाबले में india अलायंस के मुकाबले में अब bjp है ही नहीं,
पावर में है वो।
है ही नहीं।
नहीं, बस जुमलेबाजी है। जुमला अमित शाह साहब ने कहा था ना, जुमला
400 पार भी तो बोल रहे हैं, ये भी जुमला।
जुमला उन्होंने कहा था 90 पार, हरियाणा में कहा था कितनी 90 पार होंगी, कितनी आई 40। दिल्ली में कहा था 40 पार, कितनी आई 8 सीटें। तो ये जुमलेबाज है टॉप के,
पिछली बार तो 7 की 7 सीटें bjp ले गई थी, तो इस बार
मैम वो तो ये बात करते ही हैं।
आपके 0।
आपकी 0 है।
हाँ,
अरे भाई
क्यों इतना ज्यादा परेशान, इतना खफा क्यों है bjp पार्टी से? क्या लगता है उन्होंने इन 10 सालों के अंदर वो काम नहीं किया है जो करना चाहिए?
सिर्फ जुमलेबाजी और जुमलेबाजी। अभी क्या कहा उन्होंने, कहा साहब congress का मैनिफेस्टो जो है वो मनमोहन साहब ने बोला था कि हम देश की सारी संपत्ति मुसलमानों में बांट देंगे, पहला हक उनका। ऐसा उन्होंने बोला नहीं, तो झूठ बोल रहा है modi जी। मतलब हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम और कुछ नहीं।
तो इस बार क्या लगता है धर्म के नाम पर कितना फायदा किसी पार्टी को लग रहा है?
मुद्दों पे।
धर्म के नाम पे सिर्फ लूट रहे हैं और कुछ नहीं है, पब्लिक को पागल बना रखा है। देखो ये नॉलेज नहीं है, सीधी सी बात तो ये है, लूट रहे हैं।
तो धर्म का मुद्दा इस बार चुनावों में चलेगा।
विकास कहते हैं ना, ये काय का विकास है, काय का विकास है। आप इनके एरिया में चले जाओ हर चीज़ मिलेगी, मोमडन एरिया में चले जाओ सड़कें सालों से नहीं बनती। कोई भी काम हो जाए कि मुसलमान पर टप्पा लोग ठोक दो और अपनी राजनीति ऊपर कर लो।
ठीक है, तो मैं आपसे भी पूछना चाहूंगी, एक मिनट, देखिए एक मिनट, हाँ बताइए।
मैम एक छोटी सी बात सुनो, एक छोटी बात सुनो मैम। अभी ये 2020 में दंगा हुआ था हिंदू मुसलमान का, ठीक है। यहाँ पर हम मोहम्मदन औरतें प्रोटेस्ट पे बैठी थी, ठीक है। उसके लिए एनआरसी पे ये अमित शाह जी ने हमारे एनआरसी के लिए एनआरसी लागू करी थी। कितने लोग आज भी जेल के अंदर बंद हैं हमारे मुसलमान, ठीक है, मोहम्मदन, वो जेलें काट रहे, हिंदुओं को बेलें मिल रही हैं हाई कोर्ट से, सुप्रीम कोर्ट से, ठीक है। सिर्फ ये बात किया है कि मुसलमान लोग आज भी 5-5 साल में, मेरा सगा भाई एक खुद 4 साल में बंदे नाजायज पुलिस के केस में अंदर, ये दंगे के केस में किसने करवाया दंगे बताओ मैम? वो दंगे करवाएगा किसी ने? प्रोटेस्ट बैठी औरतें उनकी सिक्योरिटी के लिए खड़े हो गए तो मतलब हमने दंगे करवा दिए। मुसलमान हर जगह बदनाम है।
उनको बदनाम किया जा रहा है आपको लग रहा है?
जी मैम, ये सारा दंगे करवाता अमित शाह और कोई नहीं करवाता, और modi करवाता है।
ठीक है, क्या आपको भी कुछ बोलना है? अच्छा, अभी तो उम्र भी नहीं है वोट देने की आपकी। ठीक है, किसको, कौन? आइए आप, आइए आइए, क्या आप बोलेंगे? आइए आइए आइए। नाम क्या है आप?
मोहम्मद समर।
अच्छा, मैं ये पूछ रही हूँ कि सवाल हम यही कर रहे हैं कि इस बार ये कन्हैया कुमार और मनोज तिवारी का जो ये कंपटीशन एक तरीके से कौन जीतता हुआ दिख रहा है इस बार, क्या सोच रहे हैं?
देखो जी, आम आदमी पार्टी और congress का जो गठबंधन हुआ है उसके अंदर क्लियर कन्हैया कुमार जी अच्छे मार्जिन से जीतते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि गठबंधन ने यहाँ पर एक ऐसा प्रत्याशी उतारा है जिस प्रत्याशी को जमुना पार के जमुना को ज़रूरत थी, क्षेत्र के पब्लिक को, यहाँ की जनता को ज़रूरत थी। जो ज़मीन से मुद्दे जुड़े हुए हैं, कन्हैया कुमार जी सिर्फ उन्हीं मुद्दों की बात करते हैं, ना कि राम मंदिर पे जाते, ना धर्म पे जाते। उनको जो एक आम पब्लिक का अधिकार है वो उस अधिकार की लड़ाई लड़ते हैं और इसलिए ही कन्हैया कुमार यहाँ बहुमत से, फुल बहुमत से जीत कर आएंगे यहाँ पर आएंगे जी।
फुल बहुमत से जीत कर आएंगे। लेकिन पिछली बार के अगर आंकड़े हम उठा के देखें तो 52% जो था वो bjp को मिला था, 32% के लगभग जो था वो congress पार्टी को मिला था। एक अंतर था, काफ़ी अंतर था।
ठीक है जी
और पिछली बार की 7 सीटें भी bjp पार्टी ले गई थी।
जी।
तो इस बार क्या लग रहा है, इतने आसान ये लड़ाई होगी जिसमें कन्हैया कुमार जीत के सीट पर आए?
क्योंकि इससे पहले भी जो bjp ने 7 सीटें दी थी तो एक congress पार्टी ऐसी थी जिसने सातों सीटों पे दिल्ली की जीत हासिल करी थी। उसके बाद में 6 सीटें भी congress ने ही जीती यहाँ पर। और अब गठबंधन है, पहले की लहर और थी, अब लहर और है।
अरे लहर बदल रही
लहर बदल रही है पूरी, क्योंकि पहले जो था सब धर्म के लोग नाम पर जा रहे थे लोग वाग, आज रोज़गार के नाम पे जा रहे हैं, महंगाई के नाम पे जा रहे हैं। आज क्या हालत है देश की, सिलेंडर महंगा, हर चीज़ महंगी, बताओ किस चीज़ पे आम जनता के लिए सहूलियत करी है सरकार ने? कोई सरकार नहीं है। कन्हैया कुमार जो है एक ऐसा कैंडिडेट उतारा है यहाँ पर जो कि पढ़े लिखे हैं, अच्छा जनता के मुद्दों को जानते हैं।
लेकिन उनको तो टुकड़े टुकड़े गैंग कहा जाता है, बताइए।
टुकड़े टुकड़े गैंग कहकर ये तो bjp की एक राजनीति है ना कि अगर हम टुकड़े टुकड़े गैंग करके इसको बांटेंगे। अब से पहले तो कन्हैया कुमार ने मतलब कोई देश नहीं बंटवाया, अगर वो देश बंटवा भी रहे हैं तो हमारे देश की सरकार क्या कर रही है? अब तक उनको अरेस्ट क्यों नहीं किया गया? उठाकर उनको जेल में डाल देना था। अगर मैं देश विरोधी नारे लगाऊंगा तो मेरे साथ क्या करेगी यहाँ की सरकार? वो तो सीधा जेल भेज देगी। आखिरकार कन्हैया कुमार जी अभी तक क्यों नहीं गए? ये भी तो है क्योंकि वो पढ़े लिखे एक अच्छे कैंडिडेट हैं, जनता के मुद्दों से जुड़े हुए हैं, जनता के भावनाओं को जानते हैं, वो काम करना जानते हैं। और जमुना पार क्षेत्र से इस बार फुल बहुमत से india गठबंधन का कैंडिडेट कन्हैया कुमार जी जीत कर आएंगे और ये पक्की बात है, कोई रोक नहीं सकता उन्हें,
अरे रे, कोई आपको लग रहा है रोक नहीं सकता।
कोई नहीं रोक सकता।
अच्छा, अगर इस सीट की तो हमने बात कर ली, दिल्ली की भी बात कर ली, अगर हम देश के स्तर पर जाए तो india वर्सेस एनडीए को कैसे देख रहे हैं? 400 पार की बात modi जी करते हैं और विपक्ष कह रहा है कि इतना आसान नहीं है, तो आप क्या सोच रहे
नहीं जी, विपक्ष बिल्कुल सही कह रहा है, इतना 400 पार करना इतना आसान नहीं है, क्योंकि सब जने तो परेशान हो गए।
rahul gandhi साहब कह रहा है 150 आएंगे
एक गरीब आदमी से आप जाकर के इंटरव्यू लो ना, आप वो बताएगा ज़मीनी हकीकत वो बताएगा। तो जब 400 पार का तो मैम कोई मतलब ही नहीं होता, 400 पार जाएंगे तो ये और अपनी मर्जी करेंगे। अभी तक तो सब कुछ हो रहा है।
और ऐसे आ जाएंगे गुजरात में, अभी सूरत में ऐसे तो आ सकती है।
हैं, क्या कह रहे हैं?
अभी सूरत में निर्विरोध एक उन्होंने कैंडिडेट चुन लिया, congress का कैंडिडेट भी गायब है और जो 6, 7, 8 जो निर्दलीय थे वो भी गायब है। अगर ऐसे आएंगे तो साहब 500 भी आ जाएंगे,
अगर जो bjp इतनी बड़ी,
अच्छा, आप कह रहे हैं सूरत वाला पैटर्न चलेगा तो देश भर में 500 भी आ जाए,
500 भी आ जाएंगे। लेकिन राहुल जी इतने इंटेलिजेंट आदमी है, जो उन्होंने बोला वही देश में हुआ था। उन्होंने कहा कोरोना आने वाला तो आया, उन्होंने कहा नोटबंदी देश के लिए घातक साबित होगा तो हुआ। देश को rahul gandhi चाहिए और राहुल जी ने कहा 150 सीटें ये पार नहीं करने के तो करने की नहीं है।
अरे मैम अगर ये 400 सीटें पार करते क्यों गठबंधन से चुनाव क्यों लड़ते?
आपको लग रहा है भरोसा। अच्छा, rahul gandhi की छवि कितनी बदली है, जैसे भारत जोड़ो यात्रा की बात हो या फिर कैसे कितनी छवि बदलती हुई देख।
राहुल साहब जो है ना, उनकी छवि तो वही है जो है, इन्होंने उस पर हजारों करोड़ रुपए खर्च करा उनकी छवि बिगाड़ने पे, और अब पब्लिक समझ गई कि rahul gandhi तो खानदानी आदमी है। अगर मैं कोई काम करता हूँ मेरे बेटे को सिखाने की ज़रूरत नहीं है, वो ऑलरेडी जानता। ऐसे इनका काम है, ये जानते हैं ऑलरेडी, देश को यही चलाना जानते हैं और कोई नहीं।
अच्छा, तो लेकिन उनको आप कह रहे हैं तो modi जी उन पर परिवारवाद परिवारवाद की बात करते हैं, देखिए परिवारवाद कर रहे हैं।
ये भी प्रोपेगेंडा है, इसमें bjp में इतना परिवारवाद है। राजनाथ सिंह का बेटा, कितने नेताओं के बेटे बेटियां इसमें भरे पड़े। अमित शाह का बेटा क्रिकेट जानता है क्या वो?
हाँ जी बताइए।
भाई अमित शाह साहब के जो बेटे हैं जय शाह साहब, वो को जानते हैं क्रिकेट के बारे में, ABCD को जानते हैं, लेकिन वो भाई अब देश उनका हाथ में है तो वो सब कुछ है।
सारे नेताओं के हाथ में, वो तो सबका परिवार सबकी
अब 4 जून के बाद सब सही हो जाएगा।
नहीं आ जाएगी। मतलब अगर 400 पार bjp सरकार 400 पार का नारा दे रही है तो 40 दलों के साथ मिलकर गठबंधन से क्यों चुनाव लड़ रही है? सबसे पहला उत्तर तो मेरा ये है, क्योंकि जो सबसे बड़ी पार्टी देश की है वो तो अपने दम पर जीत के आएगी ना, तो वो इतनी घबराए हुए क्यों हैं?
48 घंटे बाद।
उन्हें तो ये तो अपने उसको लड़ना चाहिए।
घबराई हुई है bjp, modi जी को कॉन्फिडेंस नहीं है,
नहीं, modi जी को तो कॉन्फिडेंस है। आप ये बताइए मुझे, मैं तो ये पूछना चाह रहा हूँ, एक छोटा सा सवाल है। वो कह रहे हैं 400 पार, तो आप फिर दूसरे दलों के साथ गठबंधन मिलकर क्यों चुनाव लड़ रहे हैं? अकेले लड़ना चाहिए ना चुनाव।
अरे भाई इतनी मेहनत कर रहा है, सुप्रीम कोर्ट के वकील भी EVM हटाओ, EVM हटाओ। जब 400 मिल रही है सीटें तो modi जी को कहना चाहिए हटाओ इसको, पेपर ब्लेड पेपर से करो। जब हमारा काम हो रहा तो अपने ऊपर वो क्यों उंगली उठवा रहा है? और यहाँ पे वोट का सैलाब आएगा, सैलाब कन्हैया के लिए वोट का सैलाब आएगा।
सैलाब आएगा।
congress पार्टी जिंदाबाद, india अलायंस जिंदाबाद, बिल्कुल।
india गठबंधन।
ठीक है, आप भी कुछ कह रहे हैं?
वो हैं टोपे वाले।
बिलाल भाई बताइए कुछ, आ जाओ नीचे आ जाओ।
कौन बोलना चाह रहा है? आज ही आना चाहते हैं तो बोलना है तो आ जाइए। कौन बोलना चाह रहा है?
ये हमारे
क्या नाम है आपका?
हाँ, मोहम्मद याकूब।
अच्छा, काजी साहब हैं।
कारी साहब, कारी कारी
अच्छा, कारी, ओके। तो मैं ये पूछना चाह रहे कन्हैया कुमार और मनोज तिवारी की लड़ाई, जो चुनावी लड़ाई, उसे किस तरीके से देख रहे हैं?
कन्हैया कुमार पढ़ा लिखा है और वो तिवारी जो है वो जाहिल है, बिल्कुल मुँह जोर आदमी है वो। और कन्हैया कुमार बढ़िया आदमी है, पढ़ा लिखा आदमी है, वो देश को संभाल सकता और अच्छा बात कर सकता वो।
अच्छा, आपके इस इलाके में अगर देखा जाए दो बार के सांसद मनोज तिवारी रह गए हैं, तो उस हिसाब से कितना विकास इस क्षेत्र के अंदर देख?
कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। वो आज तक भटका है यहाँ पे, वो तो आ भी नहीं सकता।
देखा ही ना आज तक, टीवी में देखा
वो आ तो जाए वहाँ, या दौड़ा दौड़ा के मारेंगे जैसे और सुबह में मार रहे हैं ना bjp वाले को, और सुबह में मार रहे हैं भगा भगा के, यहाँ आके दिखाई देखो कैसा दौड़ाएंगे वहाँ तक, वो पता भी नहीं चलेगा किधर गया वो,
डर के मारे नहीं आए,
आए नहीं वो आज तक, वो आए नहीं है, आए नहीं आज तक,
डर के मारे नहीं आएगा।
कोई आए नहीं, कोई काम नहीं किया।
आज तक आए नहीं।
आज तक आए ही नहीं है। ठीक है, आइए आइए सर, आप भी आइए, आइए आगे आइए।
मनोज तिवारी।
मनोज तिवारी आया ही नहीं अभी तक, अभी तक नहीं आया वो, आज तक नहीं आया।
सर क्या नाम है आपका? इधर आइएगा। अच्छा, ये सवाल यही हो रहा है कन्हैया कुमार और मनोज तिवारी की इस बार चुनावी लड़ाई को कैसे देख रहे हैं?
ये बताएंगे, ये लोग बताएंगे, मैं क्या बताऊं। यहाँ तो विधायक भी आके नहीं झाँकता, कोई भी नहीं आके झाँकता। एरिया का हाल देखो ना आप, ये गली देखो जरा, गली का हाल। जब वोट लेना होता है तो घर पे सब आते हैं और वोट लेने के बाद कोई पलटता ही नहीं, कौन सा नेता, कोई भी नहीं आता यहाँ पे। ये कंडीशन है यहाँ एरिया की। जब इलेक्शन का टाइम आएगा तो भीख मांगने आ जाएंगे, दे दो दे दो दे दो।
अब कोई पूछता है आगे जनता से कि क्या हाल है क्या नहीं है।
लेकिन इस बार जब जो अगर आप क्या सोच के वोट का बटन दबाएंगे, क्या सोचेंगे, कौन से मुद्दे होंगे जिनको सोचकर आप दिल्ली के अंदर इस सीट पर चुनाव?
ये आपके सामने ही है सारे मुद्दे जो मैं आपको बता रहा हूँ। क्या हो रहा है एरिया में, कौन सा विकास हो रहा है, कौन सा विकास कौन सी पार्टी ने आगे करा है, यहाँ पे कोई विकास हो रहा है?
ऊपर करेंगे जो भी करेंगे वोटिंग, विकास करेंगे।
यहाँ पे आप देखिए एरिया के अंदर, मेरे एरिया में कोई विकास नहीं है।
ठीक है, तो वो देखिए ये जनता की एक जो ज़मीनी सर्वे जो है वो मैंने आपको बताया, लोग क्या चाह रहे हैं, हालात जो है उत्तर पूर्वी दिल्ली के जो है वो किस तरीके के हैं, गली गली जाकर हम आपको दिखा रहे हैं, बता रहे हैं। और जो ये सीट है इस बार की हॉट सीट जो है वो बोली जा रही है और इस सीट पर कौन जीतेगा इस पर सबकी नज़र जो है वो टिकी हुई है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये सीट जो है दिल्ली की राजनीति को तय करेगी और ये दिल्ली की राजनीति सीधे देश की राजनीति को प्रभावित करती है, ये सभी लोग हम जानते हैं। तो आप लोग इस बारे में क्या कुछ सोच रहे हैं, इस सर्वे को देखकर क्या कुछ सोच रहे हैं, अपनी राय भी हमें ज़रूर बताइएगा। और ऐसी update से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए हमारा न्यूज़ चैनल। धन्यवाद।